बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही डिलीशियस सी panjiri की रेसिपी लेके आई हूँ। और मैं आप लोगों को ये बिल्कुल हलवाई स्टाइल बनाना सिखाऊंगी, तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मेरे पास कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं, मिक्स्ड dry fruits. ये सिंपल आपको किसी भी dry fruits की शॉप से मिल जाएंगे। आपको जस्ट ये कहना है कि panjiri के इंग्रेडिएंट्स दे दे 125 ग्राम्स ईच। आपको नाम बताने की भी ज़रूरत नहीं है, वो आपको तमाम इंग्रेडिएंट्स जो है वो दे देंगे। अब panjiri में हम क्या करेंगे कि बेस्ट टेक्सचर के लिए ना dry fruits को चॉप करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ मेरे पास नारियल है, इसको हम इस तरह स्लाइस कर लेंगे और बिल्कुल फाइन चॉप कर लेंगे। साथ ही यहाँ पे badam है, इसको भी चॉप कर लेंगे। kaju को भी इस तरह से चॉप कर लेंगे। अगर आपको सबको अलग अलग चॉप नहीं करना तो आप इसको सिंपल रफली चॉप भी कर सकते हैं। akhrot को भी इस तरह से चॉप कर लेंगे। देखें, अगर सबको अलग अलग चॉप नहीं करना ना तो सिंपल इस तरह से, जैसे देखें akhrot को मैंने रखा हुआ है, साथ में रफली चॉप कर लेंगे नाइफ से इस तरह से। अब देखिए panjiri बनाने के लिए यहाँ पे मेरे पास naryal है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है, char magaz जिसको चॉप करने की ज़रूरत नहीं है, badam इसको भी मैंने चॉप कर लिया है, kaju इसको भी चॉप कर लिया है, makahane साबुत रखने, akhrot इसको भी मैंने चॉप कर लिया है और pista को भी चॉप कर लिया है और साथ में है gond। इसके अलावा भी कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पे है हमारे पास desi ghee। Desi ghee से ना इसमें सबसे बेस्ट फ्लेवर आता है, तो हमें यहाँ पे desi ghee ही ऐड करना है। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई में ऐड करेंगे desi ghee। घी को हल्का सा गर्म होने देंगे, फिर इसमें हम makahane थोड़े थोड़े ऐड करके फ्राई कर लेंगे। मखानों को हमें तब तक इसमें फ्राई करना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। तो makahane जो है ना हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, हमारे बोन्स की कैल्शियम के लिए सबसे बेस्ट होते हैं। एक से दो मिनट में ये फ्राई हो जाएंगे, फिर हम इसको निकाल लेंगे। इसको हम इमाम दस्ते या चॉपर में ऐड करके इस तरह से पाउडर बना लेंगे। फाइन पाउडर नहीं बनाना, जस्ट इसको इस तरह रफली सा कूट लेंगे। Desi ghee की खुशबू बहुत ही अच्छी होती है, मुझे बहुत पसंद है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा कि आपको भी पसंद है कि नहीं। इसमें हम ऐड करेंगे gond। ये हमारे जॉइंट्स के लिए बहुत ही अमेजिंग होती है। इस तरह क्रिस्टल की फॉर्म में होती है ये, और जब हम इसको फ्राई करेंगे ना तो ये फूल जाएगी, जैसे पॉपकॉर्न होते हैं ना इस तरह से। और फूलने के बाद ये भी क्रिस्पी हो जाती है। इस तरह देखिए इसको अच्छे से फ्राई करना है, ये सब अच्छे से इस तरह से फूल जाएगी। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। साथ ही हम kamarkas को भी फ्राई कर लेंगे। ये तमाम वो इंग्रेडिएंट्स हैं ना जो कि हम सर्दियों में इस तरह से बना के रख लें तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाती है। अगर आपको लगे कि मैं घी यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ऐड कर रही हूँ तो आप अपने मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं बिल्कुल परफेक्टली जिस तरह से हलवाई बनाते हैं ना मैं उस तरह से बना रही हूँ। और desi ghee के भी बहुत फ़ायदे होते हैं अगर आप उसको सही तरह से कंज्यूम करें। Kamarkas इसमें ऐड करेंगे ना तो ये अनार की तरह हो जाएगी फ्राई करने के बाद। इसको भी हम निकाल लेंगे और इसको gond के साथ रखेंगे। अब हम यहाँ पे वापस से घी ऐड करेंगे और जो naryal हमने चॉप किया था ना वो हम इसमें ऐड कर लेंगे। इसको अच्छे से ब्राउन होने तक हम इसको फ्राई करेंगे तो बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो जाएगी ये घी में।
तो नारियल भी अच्छे से यहाँ पे भुन गए हैं घी में बहुत ही अच्छे से। इसको हम निकाल लेंगे। अब हम एक बड़ी सी कढ़ाई में ऐड करेंगे डेढ़ कप desi ghee. घी को गर्म होने देंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे सूजी। तो सूजी हमें यहाँ पे 500 ग्राम्स ऐड करनी है, यानी कि आधा किलो। और मैंने गलती से 250 ग्राम्स ऐड कर ली। रेसिपी बहुत ही अमेजिंग बनेगी, लेकिन टेक्सचर थोड़ा सा अलग आएगा, तो आप 500 ग्राम सूजी ऐड कीजिएगा। सूजी को ना यहाँ हमें घी में बहुत ही अच्छे से भून लेना है, तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, हल्की आंच पे सूजी को आराम से भूनना है। तो जी यहाँ पे मैंने सूजी को अच्छे से भून लिया है। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे kaju. चॉप किया है, थोड़ी सी मेहनत का काम है, लेकिन इससे टेक्सचर जो है ना वो बहुत ही अच्छा आता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। akhrot, pista, badam और char magaz, इस सबको ना हमें घी में अच्छे से सूजी के साथ भून लेना है। साथ ही अगर आप चैनल पे न्यू हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री है और इससे ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँगी। अब हमें इसको मीठा करना है तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे चीनी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक चीनी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, या तो फिर आप चाहे तो यहाँ पे गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन जो हलवाई है वो चीनी ही ऐड करते हैं और उससे बहुत ही बेस्ट फ्लेवर आता है। जितनी चीनी ऐड करेंगे उतना ही पानी ऐड कर लेंगे, यानी कि 500 ग्राम्स। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे कोकोनट जो कि हमने रोस्ट किया था। gond और kamarkas हम इसमें ऐसे ही ऐड कर लेंगे क्योंकि क्रिस्पी है। मिक्स करने के दौरान ये खुद ही पाउडर बन जाएगी। और साथ में makahane भी जो कि हमने कूट लिए थे वो इसमें ऐड करेंगे। इसको अभी हमें अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है। सूजी फूलती जाएगी और बहुत ही बेस्ट इसका रिजल्ट आएगा। अच्छे से इसको हमें तब तक भूनना है जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए। तो जी यहाँ पे मैंने इसको तकरीबन 20 मिनट के लिए भूना है। ये एकदम ड्राई हो गया है और सूजी अच्छे से फूल गई है। अब हम इसको काउंटर पे रखेंगे और इसको अच्छे से ठंडा कर लेंगे। फ्लेवर के लिए ना यहाँ पे हम दो कतरा जो है ना वो केवड़ा एसेंस ऐड कर लेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका टेक्सचर थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि हमने इसमें सूजी जो है ना वो थोड़ी कम ऐड कर दी, लेकिन मैंने आपको सही क्वांटिटी सूजी की बता दी, आप वो ऐड कर लीजिएगा। ये भी बहुत परफेक्ट बना है। आप इस तरह से भी बना सकते हो और ज़्यादा सूजी ऐड करके भी बना सकते हैं। और खाने में इतनी डिलीशियस होती है ना कि आपसे कंट्रोल नहीं होगा, आप चाहेंगे कि आप सारा खा लें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।